Hello student, today we will read the new topic मूर्ख कछुआ। पिंकू नाम का पिंकू नाम का एक कछुआ तालाब के किनारे रहता था। उसी तालाब पर चंटू बंटू नाम के दो हंस भोजन की तलाश में हर रोज उस तालाब पर आया करते थे। तालाब पर तालाब पर जाते जाते उन हंसों की दोस्ती पिंकू कछुए से हो गई। अपना काफ़ी समय एक साथ बिताते, अपना वे अपना काफ़ी समय एक साथ बिताते थे। कुछ समय बाद देश में अकाल पड़ गया। बारिश ना होने से तालाब सूखने लगा। चंटू और बंटू ने तालाब को छोड़ने का निश्चय किया। जब उन्होंने पिंटू को सारी बात बताई तो वह बहुत परेशान हो गया। बोला, तुम लोग मुझे यहाँ अकेला क्यों छोड़कर जा रहे हो? मुझे भी अपने साथ ले चलो। बंटू हंस ने उससे कहा कि हम तो उड़ सकते हैं, परंतु पिंकू भाई तुम कैसे उड़ोगे? बहुत सोच विचार के बाद एक उपाय सूझा। बंटू हंस ने बंटू हंस ने पिंकू कछुए को एक डंडी लाने को कहा। अब उस डंडी के दोनों सिरों को चंटू और बंटू चंटू और बंटू ने अपनी चोंच में पकड़ लिया। डंडी के बीच वाले भाग को पिंकू अपने मजबूत दांतों से पकड़कर लटक गया। पर उड़ने से पहले चंटू और बंटू ने उसे सावधान कर दिया कि वह पूरे रास्ते गलती से भी कुछ ना बोले, अपना मुंह ना खोले और उड़ गए। पिंकू को लेकर पहाड़ों, गांवों, शहरों के ऊपर होते हुए पानी वाले स्थल की खोज में उड़ते जा रहे थे। जब वे जब वे एक शहर के ऊपर से जा रहे थे तो उस दृश्य को देखकर लोग बहुत हैरान रह गए। वे तालियां बजाने लगे और खुशी से चिल्लाने लगे। कछुए ने यह तो देखा कछुए ने यह देखा तो बोला, ये मूर्ख इतना क्यों चिल्ला रहे हैं? जैसे ही उसने अपनी बात कही तो वह हवा में गोता गोता खाता हुआ धम से ज़मीन पर आ गिरा। जैसे ही उसने अपनी बात कही तो हवा में गोता खाता हुआ धम से ज़मीन पर जा गिरा, क्योंकि उसने अपनी बात कहने के लिए क्या करा, अपना मुंह ओपन कर दिया तो उसके हाथ से क्या हुआ, डंडा छूट गया और वो जाकर नीचे गिर गया। शिक्षा बेमौके बेमौके मुंह खोलना बहुत महंगा पड़ता है। बेवजह मुंह खोलना बहुत महंगा पड़ता है। मूर्ख कछुआ। पिंकू नाम का एक कछुआ तालाब के किनारे रहता था। उसी तालाब पर चंटू बंटू नाम के दो हंस भोजन की तलाश में हर रोज उस तालाब पर आया करते थे। तालाब पर आते जाते उन हंसों की दोस्ती पिंकू कछुए से हो गई। वे अपना काफ़ी समय एक साथ बिताते। कुछ समय बाद देश में अकाल पड़ गया। बारिश ना होने से तालाब सूखने लगा। चंटू और बंटू ने तालाब को छोड़ने का निश्चय किया। जब उन्होंने पिंकू को सारी बात बताई तो वह बहुत परेशान हो गया। बोला, तुम लोग मुझे यहाँ अकेला क्यों छोड़कर जा रहे हो? मुझे भी अपने साथ ले चलो। बंटू हंस ने उससे कहा कि ठीक है, हम तो उड़ सकते हैं, परंतु पिंकू भाई तुम कैसे उड़ोगे? बहुत सोच विचार के बाद एक उपाय सूझा। बंटू हंस ने पिंकू कछुए को डंडी लाने को कहा। अब उस डंडी के दोनों सिरों को चंटू और बंटू चंटू और बंटू ने अपनी चोंच में पकड़ लिया। डंडी के बीच वाले भाग को पिंकू अपने मजबूत दांतों से पकड़कर लटक गया।
डंडी के बीच वाले भाग को, डंडी के बीच वाले भाग को पिंकू अपने मज़बूत दांतों से पकड़कर लटक गया। पर उड़ने से पहले चंटू और बंटू ने उसे सावधान कर दिया था, सावधान कर दिया था, बता दिया था कि वह पूरे रास्ते गलती से भी कुछ ना बोले, वह पूरे रास्ते में गलती से भी कुछ ना बोले, अन्यथा क्या होगा, डंडी छूट जाएगी। अपना मुँह ना खोले, अपना मुँह ना खोले और उड़ गए। उन्होंने उसे सावधान कहा कि वह पूरे रास्ते गलती से कुछ भी ना बोले, अपना मुँह ना खोले और वे सब एक साथ उड़ गए। पिंकू को लेकर पहाड़ों, गांवों, शहरों के ऊपर होते हुए पानी वाले स्थल की खोज में उड़ते जा रहे थे। जब वे शहर के ऊपर से जा रहे थे तो उस दृश्य को देखकर लोग बहुत हैरान रह गए। वे तालियाँ बजाने लगे, खुशी से चिल्लाने लगे। कछुए ने यह तो तालियाँ बजाने लगे और खुशी से चिल्लाने लगे, एक ही कछुआ भी उड़ सकता है। कछुए ने जब ये बात सुनी तो क्या हुआ? कछुए ने यह देखा तो बोला, ये मूर्ख इतना क्यों चिल्ला रहे हैं, ये मूर्ख इतना क्यों चिल्ला रहे हैं, ये मूर्ख लोग इतना क्यों चिल्ला रहे हैं। जैसे ही उसने जैसे ही उसने अपनी बात कही तो हवा में गोता खाता हुआ धम से ज़मीन पर जा गिरा। उसने अपना मुंह खोल दिया तो डंडी हाथ से मुंह से छूट गई, उसके माउथ से छूट गई। तो जैसे कि ये मूर्ख इतना क्यों चिल्ला रहे हैं, जैसे ही उसने अपनी बात कही तो हवा में गोता खाता हुआ धम से ज़मीन पर जा गिरा। आज की शिक्षा में ये मिलती है, बेमौके मुंह खोलना बहुत महंगा पड़ता है। Thank you watching my video. Please like, share and subscribe.